हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों आ, ये वीडियो भी आ, जो अपकमिंग project है ब्रीज़, जो कि सेक्टर 89 है, उसी पे आधारित होने वाला है। बेसिकली देखिए, काफ़ी क्वेरीज आ रही थी मेरे पास और काफ़ी लोगों के क्वेश्चन थे कि सर इसमें सुना है पार्किंग मिल रही है और Car parking क्या सारे फ्लैट्स में मिलेगी वगैरह वगैरह, इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे थे। और बाकी सुन आ, कुछ लोग कह रहे थे कि भी यहाँ पे आ, सुना है चार से छः फ्लैट हैं एक टावर में, क्या ये भी सच बात है या नहीं है? आ, तो देखिए, इस तरह की क्वेरीज मिल रही थी तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक क्लैरिफिकेशन वीडियो बना दूं। और आ, वैसे तो मैंने देखिए लोकेशन का वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, जिसका मैंने आ, लिंक आई बटन पे छोड़ दिया है, उसे आप देख सकते हैं, और जिससे आपको एग्जैक्ट इस project की लोकेशन समझ आ जाएगी। और लोकेशन के जो प्लस और माइनस पॉइंट है वो भी मैंने बताए हैं और अपना एक वर्डिक्ट भी दिया हुआ है उस वीडियो में कि आपके लिए ये project कैसा रहना आ, कैसा रहेगा और आपको इसके साथ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो देखिए, पार्किंग की जो बात है, जो पार्किंग की बात की जा रही है, तो देखिए मैं अभी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कह सकता कि इसमें हर एक गाड़ी मतलब हर एक फ़्लैट वाले को पार्किंग मिलेगी। देखिए, वो जो डॉक्यूमेंट होता है RERA की साइट पे ऑलरेडी मेंशन्ड होता है, बट समहाउ वो डॉक्यूमेंट अभी तक मिला नहीं मुझे, जिस पे मेंशन होता है कि हाँ कितनी Car parking है, कितनी मतलब ई सी एस करके वो लोग मेंशन करते हैं भाई, अगर जो रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड जो टू व्हीलर पार्किंग है उसके बाद जो पेड पार्किंग होती है या ऑप्शनल पार्किंग पेड पार्किंग होती है तो वो कितनी है एग्जैक्टली, तो वो नंबर जब तक नहीं पता चलेगा तो हम कह नहीं सकते कि हाँ ये इसमें आ, कितनी पार्किंग होगी। बाकी जिस तरह का लेआउट है और जो से चीज़ें दिख रही हैं तो हाँ लग रहा है कि पार्किंग तो अवेलेबल है, बट क्या नंबर्स हैं वो अभी हम इसके इसमें मतलब आपको क्लियरली नहीं बता सकते। और दूसरा देखिए, इसमें ये भी कहा जा रहा है कि भी चार फ्लोर हो, मतलब एक फ्लोर में चार फ्लैट है या किसी में छः है। आ, जी हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है। आ, इस project में आपको ये देखने को मिलेगा कि कुछ टावर्स में आ, चार फ्लैट देखने को मिलेंगे एक फ्लोर में, और कुछ टावर में छः, और इक्का दुक्का टावर है ऐसा जिसमें आपको आठ, जैसे नॉर्मली हर एक Affordable housing project में होते हैं, आपको वहाँ पे आठ फ्लैट भी देखने को मिलेंगे एक फ्लोर पे। तो ये तो दो रही जानकारी, बाकी जो ज़्यादातर मेरे को आई थी। और बाकी कई लोग पूछ रहे हैं कि अब ब्रीज़ डेवलपर कैसा है, तो देखिए डेवलपर का बैकग्राउंड, तो अगर हम बैकग्राउंड की बात करें तो इन्होंने काफ़ी दो तीन दो Affordable housing के project डिलीवर किए हैं और सोहना में, और एक इनका अभी एटी एट ए में चल रहा है।
एक Affordable housing का project और ये चौथा Affordable housing का project है। एक इन्होंने मेरे Deendayalplots भी लॉन्च किए थे जो भी सोल्ड आउट हैं, वो भी सोना में। तो सोना में इनका मार्केट अच्छा है, कैप्चर किया होता है इन्होंने अच्छे से मार्केट और रिस्पांस भी अच्छा है, मतलब सुना है टाइमली डिलीवर किए हैं दोनों project. तो उसी हिसाब से अगर हम बिल्डर के हिसाब से अगर हम देखें तो बिल्डर की नीयत अभी तक तो ठीक लगती है, बाकी आगे की जजमेंट तो देखो कोई भी Future के बारे में प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। आ, तो उस हिसाब से देखें तो ठीक लग रहा है ओवरऑल project. बाकी जो कमियां थी वो मैंने लोकेशन वीडियो में ऑलरेडी बताई हुई हैं, जो एक दो कमियां हैं इस project में, वो जो आप लोकेशन का वीडियो देखेंगे जो मैंने आई बटन पे लिंक दिया हो तो उस पर आप जाके देख सकते हैं कि हाँ इसके अंदर क्या कमियां हैं। और देखिए जहाँ तक देखिए अब मुझे जो दूर अगर हम देखें आने वाले जो समय की देखें तो एक Mrg ultimus 2 जो है या अल्टीमस का एक्सटेंशन, उसके बाद कोई project हाल फिलहाल दिखता नहीं है, नज़र नहीं आ रहा। ऑल्दो लाइन बड़ी लंबी थी बट समहाउ सुनते जा रहे कि एक्स ये कन्वर्ट हो गया दीनदयाल में, दूसरा project कन्वर्ट हो गया, क्योंकि बिल्डर की जो लॉबी है जो सुनने में आ रहा है, मार्केट से न्यूज़ आ रही है कि Affordable housing के project की का जो रेट है वो 5500 करने की डिमांड कर रहे हैं, जो मार्केट में न्यूज़ सुनी है। तो अगर 5500 हो जाता है तो फिर तो काफ़ी चीज़ें महंगी हो जाएंगी, और 5500 नहीं भी होता और अगर 300-400 रुपये पर स्क्वायर फीट भी अगर चीज़ें बढ़ जाती हैं तो भी चीज़ें महंगी हो जाएंगी। तो देखिए अगर किसी का नहीं निकला है और नॉर्मल ड्रॉ में अप्लाई करना चाहता है, भी एमक्यू नहीं लेना चाहता, इस तरह की कोई यूनिट नहीं लेना चाहता, ये रीसेल में नहीं लेना चाहता, तो उनके लिए एक अच्छा अवसर है। 1200 के करीबन इस project में यूनिट्स हैं और 1200 के आसपास यूनिट हैं इस project में, और थ्री बी एच के भी मिल जाएगा आपको नॉर्मल ड्रॉ में, टू बी एच के भी मिल जाएगा। और 89 एज एन सेक्टर ही बहुत अच्छा है। ठीक है, वो लोकेशन 19-20 है उसकी जो जो आप देख सकते हैं वीडियो में जाके, बट देखिए वो तो आपको Affordable housing में कुछ ना कुछ देखिए कमी देखने को मिलेगी, बट इतना मेजर मैं उसको कमी नहीं कह सकता, क्योंकि वो जो ड्रेन की हम जिसमें जो जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, वो ड्रेन आगे तक D L F cyber sorry D L F की गार्डन सिटी से भी होता हुआ निकलता है। तो आ, अब वहाँ पे तो लोग आप समझ ही सकते हैं कि कितने करोड़ों के फ्लैट है, लोग फिर भी रह रहे हैं। तो ये एक Affordable housing का project है, तो इसमें मेरे ख्याल से इतनी दिक्कतें जो हाँ हाँ मतलब दिक्कत इतनी परेशानी नहीं होनी चाहिए लोगों को, क्योंकि ये वाजिब कॉस्ट में मिल रही हैं चीज़ें। और अगर इन Future Affordable housing आती रहे, पहले तो देखिए अभी हाल फिलहाल आपने भी देखा होगा कि एकदम से बंद से हो गए हैं Affordable housing project के बारे में, लाइसेंस भी नहीं आ रहे नए। और अगर ये लाइसेंस इसीलिए रुके हुए हैं, बेसिकली लोग चाहते हैं, बिल्डर लॉबी चाहती है कि रेट रिवाइज़ हो जाए, क्योंकि कॉस्ट ऑफ Construction काफ़ी बढ़ चुकी है। तो अगर तो रेट रिवाइज़ हुए तो Affordable housing के प्रोजेक्ट और भी आपको देखने को मिलेंगे, बट अगर रेट रिवाइज़ नहीं करती है गवर्नमेंट तो हो सकता है कि ये गिने चुने चुनिंदा प्रोजेक्ट में से रहे जो कि Affordable housing के अंत के प्रोजेक्ट गिने जाएंगे। तो इसीलिए अगर कोई अप्लाई करना रह गया है, किसी का नॉर्मल ड्रॉ में आज तक नहीं आया है और नॉर्मल ड्रॉ में ही चाहता है वो यूनिट, तो इसमें जा सकता है। मेरे ख्याल से इसमें कोई एज सच कोई मेजर इशू नहीं दिख रहा मुझे। और अगर ख़ासकर पार्किंग मिल जाती है, अगर जैसे देखिए वो डॉक्यूमेंट मिल जाएगा तो एग्जैक्ट नंबर्स तो मैं बता दूंगा, बट अगर इनकेस यहाँ पे पार्किंग वैसे जो दिख रही है लेआउट वगैरह में, आप ब्राउशर है हमारे पास और वो ब्राउशर शेयर कर सकते हैं हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में, तो टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ जाके आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि पार्किंग का वैसे भी स्पेस काफ़ी दिख रहा है इसमें, तो होपफुली काफ़ी लोगों को पार्किंग मिल जाएगी इस वाले प्रोजेक्ट में। और जैसे जो मैंने बताया कि ये चार फ्लैट और छः फ्लैट वाला जो कॉन्सेप्ट आ रहा है एक फ्लोर में, तो ये भी नया है, फर्स्ट टाइम आ रहा है Affordable housing में। ऑल्दो आज तक ये चीज़ें मैनेजमेंट कोटा में ज़रूर रही हैं, सिग्नेचर के, एमआरजी के मैनेजमेंट कोटा में आप देख देखते आए होंगे कि जो एमक्यू का टावर होता है तो इसमें एक फ्लोर में चार ही फ्लैट होते हैं, बट जनरल ड्रॉ में इस तरह की चीज़ें पहली बार आ रही हैं। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को अप्लाई करना चाहिए जिनको जनरल ड्रॉ में चीज़ें लेनी हैं, क्योंकि देखिए अब अगर हम एम आर जी नब्बे के बाद की देख रहे हैं तो कुछ ज़्यादा मुझे दिख नहीं रही चीज़ें। अब देखते हैं रेट रिवाइज़ होते हैं तो शायद चीज़ें फिर आ जाएं Affordable housing में, बट अगर रेट रिवाइज़ नहीं हुए तो शायद थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है इन Future Affordable housing के प्रोजेक्ट्स को लेके, और शायद आपको ज़्यादा से ज़्यादा दीनदयाल के प्रोजेक्ट दिखें और Affordable housing के प्रोजेक्ट आने वाले समय में लुप्त से हो जाए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। मैं आशा करता हूँ आपको जो क्लैरिटी चाहिए थी, जो भी लोगों के डाउट्स थे वो मैंने दे दिए हैं इस वीडियो के माध्यम से। और अगर फिर भी कोई आपका डाउट या कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो भी और वीडियो की तरह पसंद आया। और देखिए आपको ये वीडियो भी और वीडियो की तरह पसंद आ रहा है और आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करके जाइएगा। और जो भी लोग नए जुड़ने हैं चैनल से वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे आपको टाइमली इन्फॉर्मेशन Gurgaon के रियल एस्टेट के बारे में मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं अंत करता हूं और जल्द मिलूंगा आपको एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों bye bye and take care.